जैहिंद बंदे मातराम सात्यों कैसे हैं आप सभी लोग उम्मीद करता हूं सभी अच्छे होंगे सात्यों आज की वीडियो उन छात्रों के लिए है जो छात्र अपना यूजी के किसी भी कोर्स में एड्मिशन लेना चाहते हैं फिर चाहे कोई भी यूनिवर्स्टी है या फ उन फीज चानी है किस तरीके से एंट्रेंश एक्जाम होगा तो आज की वीडियो बहुत ही वहत्पून होने वाली है तो उरेक को प्रैस करने 對啊 सब्से पहले मैं अब सब्कूज धा करने कि इस बार जो admission होंगे फिर चाहे वो कोई भी university है या college है तो इस बार admission की प्रक्रिया change कर दी गई है जी हाँ इस बार नई सिख्छानिती के तहत admission कराए जाएंगे और जो admission होंगे इस बार ऐसा नहीं के merit के base पे होंगे डारेक्ट admission हो जाएंगे तो इस बार पूरे भारत वर्स के लिए जो admission की प्रक्रिया है वो की गई है entrance-based यानि की CCAT के नाम से यानि की common university entrance test आपका कराया जाएगा उसके लिए जो form fill है वो आपके form fill हो रहे हैं वो जो आपके form fill हो ने start होए थे वो आपका 6 April से start होए थे और उसकी जो last date है वो 6 मई है यानि कि बहुत जल्द उसकी last date होने वाली है तो यदि आपने अभी तक अपना form fill नहीं किया है तो उसको जरूर fill कर लिजीगा फिर चाहें वो आप यूजी के किसी भी कोर्स में अड्मिशन लें बीए बीसी बीकॉम बीए बीसी कोई भी आप कोर्स करें तो उसके लिए आपको form fill करना अनिवारी है और उसका जो आपका एक्जाम होगा वो एक्जाम लगबग टेंटिटिव जो आपका ह है और यदि हम बात करें जो फिजीकल हैं तो उसके लिए फीज जाएगी वो साड़े 500 रुपे हैं तो यह इसकी फीज जाने वाली है एंट्रंस की तो इस बार याद रखेगा जो सभी पूरे भारतवर्स में जितने भी यूनिवर्स्टी या कॉलर्स हैं तो जो एड्मिश तो साथियो यदि आपको यूजीक पे एड्मिशन लेना है तो उसके लिए आपको यह फॉम फुल करना अनिवारिया है और यदि आपको नहीं करना है आपको कोई भाई बेहन है तो उन तक इस वीडियो को पहुचाना बहुत जरूरी है कि यदि वो फॉम फुल करने से वन दूंगा तो साथियो आलमुस्ट मैंने सब सारी चीज़ें आपको के लिए कर दी है यदि अभी भी आपको कोई डाउट या कॉस्चन रह गया है तो आप मेंसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं मैं जितने जल से जल होगा उसका अंसर यस पर वीडियो बनाने की पूरी क पूस्स करूंगा तो चली साथ ही मिलते हैं आपसे नेक वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ तब तक के लिए